गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हो बच्चों? आई होप आप सभी स्वस्थ होंगे और अपना काम भी रेगुलर वे से कर रहे होंगे। अगर नहीं कर रहे हो तो भी बच्चों आप अपना काम रेगुलर वे से करना शुरू कर दो। पढ़ाई, क्योंकि पढ़ाई करना ज़रूरी है। बहुत मौज मस्ती हो गई है, अपना काम रेगुलर वे से करो, ठीक है। आज हम जो डिस्कस करने वाले हैं वो है टॉपिक हमारा अडप्टेशन फॉर प्रोटेक्शन, ठीक है बच्चों। इससे पहले हमने डिस्कस किया था किस किसमें अडप्टेशन के बेस पर, अडप्टेशन पर ही डिस्कस किया था, किस बेस पर, फूड हैबिट के बेस पर, ठीक है। और इसके अलावा क्या था, किस बेस पर हमने क्लासीफाई किया था, अडप्टेशन ही हैबिटेट के बेस पर। हैबिटेट मीन आवास और फूड हैबिट मीन्स खाने की आदत के बेस पर हमने अडप्टेशन को डिफाइन किया था कि किस प्रकार अडप्टेशन है या एनिमल्स हैं वो अपने आप को अडप्ट कर लेते हैं। आज हम डिस्कस करेंगे कि अडप्टेशन फॉर प्रोटेक्शन की जो एनिमल्स हैं वो अडप्ट तो कर लेते हैं, वो अपने आप को प्रोटेक्ट भी कैसे करते हैं, ठीक है। तो आओ शुरू करते हैं हम कि animals protect themselves from their enemy is different way. Enemy means क्या होता है बच्चों, शत्रु जो होता है उसको क्या बोलते हैं, एनिमी। कहता है कि जो एनिमल्स हैं वो अपने आप को प्रोटेक्ट करते हैं अपने शत्रु से, वो डिफरेंट वे अलग अलग तरीके से करते हैं। सम एनिमल लाइक, कुछ एनिमल्स जैसे ग्रास होपर है, चैमेलियन है, कुछ इसको कैमेलियन भी बोलते होंगे बच्चों, चैमेलियन है, गार्डन लिजार्ड है, स्नेक है, develop special adaptation called camouflage. क्या है कोमोफ्लैंग मीन्स कहता है कि जो ये कुछ एनिमल्स हैं इनमें कुछ अपने स्पेशल अडेप्टेशन होता है, उस स्पेशल अडेप्टेशन में को क्या कहते हैं, कोमीफ्लैंग। कोमीफ्लैंग का मतलब क्या है कि बच्चों जैसे ग्रास होपर है, चैमेलियन है, गार्डन लिजार्ड है और स्नेक है, ये सराउंडिंग में जैसा कलर होता है उसमें ही अपने आप को मर्ज कर लेते हैं या उसके अकॉर्डिंग ही अपने कलर को क्या कर लेते हैं, चेंज कर लेते हैं, ठीक है। तो उसको हम क्या बोलते हैं, camouflage. Camouflage help the animal to hide from its predator and prey. कहता है कि जो कोमीफ्लैंग है वो हेल्प करता है एनिमल्स की। हाइड मीन क्या होता है, छुपने में, किससे छुपने में, from its predator and prey. देखो बच्चों प्रीडेटर क्या होता है, शिकार करने वाला, जो मान लो कोई भी एनिमल्स है वो दूसरे एनिमल्स को मार करके खाता है, वो क्या होता है, प्रीडेटर। और प्रे क्या होता है कि जो मारा जाता है या जो खाया जाता है वो क्या होता है, प्रे। तो कहता है कि जो कोमीफ्लैंग होता है एनिमल्स के अंदर, कोमीफ्लैग मीन्स जिसकी अपने कलर चेंज करने की जो कैपेसिटी है वो दोनों को ही छिपाती है, दोनों से कोई हेल्प करती है। किसकी हेल्प करती है, प्रीडेटर की भी हेल्प करती है और प्रे की भी हेल्प करती है, ठीक है। प्रीडेटर की कैसे हेल्प करेगी कि कैसे हेल्प करेगी? प्रीडेटर को भी बचाएगी, को छुप करके बैठ जाएगा प्रे का शिकार करने के लिए। और प्रे को क्या है कि प्रे भी बच जाएगा अगर कलर उसका सराउंडिंग में मैच कर जाएगा तो। कहता है कि camouflage help the animal to hide from its predator and prey. These animal change their skin colour to blend with their surrounding. ये कहता है कि ये एनिमल्स हैं, ये अपनी स्किन का कलर चेंज कर लेते हैं, ठीक है। टू ब्लेंड, ब्लेंड का मतलब होता है बच्चों मिक्स हो जाना। क्या होता है ब्लेंड का मतलब क्या होता है? मिक्स हो जाना। मिक्स होने का मतलब है कि जैसे सराउंडिंग का जैसा कलर है वैसा ही कलर ये अपना कर लेते हैं विद their surrounding, कि जैसा सराउंडिंग में कलर है वैसा ही अपना कर लेते हैं, उसके साथ ही अपना, जैसे कि ग्रीन कलर साथ सराउंडिंग में ग्रीन कलर है तो अपनी बॉडी का कलर कैसा, कलर कैसा कर लेते हैं, ग्रीन कलर है वो कर लेते हैं, ठीक है। इसके साथ some animals like leopard, tiger, zebra, giraffe have spot and strip on their body. कहता है कि कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं जैसे लियोपार्ड है, टाइगर है, जेब्रा है, जिराफ है, इनकी बॉडी के ऊपर क्या होते हैं स्पॉट। जैसे कि लियोपार्ड है, इसकी बॉडी पर आप ये ब्लैक ब्लैक कलर के स्पॉट देख रहे हो, धब्बे। स्पॉट मीन क्या होता है? धब्बे, ठीक है। और कुछ के ऊपर क्या होती हैं स्ट्रिप्स। स्ट्रिप्स मीन होती है बच्चों धारियाँ, जैसे कि आप इस जेब्रा पर देख रहे हो कि ऐसे ब्लैक कलर की स्ट्रिप्स है ना ये सारी बॉडी के ऊपर। तो कहता है कि कुछ एनिमल्स के ऊपर क्या होते हैं स्पॉट होते हैं, और कुछ की बॉडी के ऊपर क्या होती हैं स्ट्रिप्स होती हैं, धारियाँ होती हैं, which help them to merge with their surrounding. और यही क्या करती हैं कि उनका जो सराउंडिंग का जो एरिया है उसमें अपने आप को छिपा लेते हैं, मर्ज कर लेते हैं, ठीक है। This protection then from their predator and prey both. इस टाइप का जो प्रोटेक्शन है वो दोनों के लिए है, प्रीडेटर के लिए भी है और प्रे के लिए भी है। प्रीडेटर मीन्स जो दूसरे जीवों को मार कर खाता है उसके लिए भी है, प्रे मीन्स जो शिकार होता है, जो मारा जाता है, उन दोनों के लिए क्या है ये प्रोटेक्ट करता है, दोनों को ही क्या करता है ये प्रोटेक्ट है वो करता है, ठीक है। उसके बाद बच्चों कुछ एग्जाम्पल दिए गए हैं, जैसे कि for example a walking stick insect look like a twig on tree और श्रब। जैसा कहता है कि कुछ एग्जाम्पल वॉकिंग स्टिक इंसेक्ट की जो stick insect, walking stick insect होता है वो इस तरह लगता है जैसे कि twig on tree. Twig on tree means जो टहनी नहीं होती है प्लांट्स की, उसको क्या बोलते हैं बच्चों, ट्विंग बोलते हैं, टहनी प्लांट की, कि जैसे कोई ट्री है या सर्ब है उसकी कोई टहनी हो, इस तरह लगता है वॉकिंग स्टिक इंसेक्ट, ठीक है। When it is resting it has the same colour shape and position as a twig. और कहता है कि जब ये रेस्टिंग पोजीशन में होता है, मीन्स जब ये आराम करता है तो बिल्कुल कैसा लगता है कि इसका कलर भी सेम होता है उस टहनी जैसा, शेप भी वैसी ही कर लेता है और उसकी पोजीशन भी ऐसी ही होती है जैसे कि एक प्लांट्स के टहनी की होती है वैसी ही। किसकी होती है? वॉकिंग स्टिक इंसेक्ट की, ठीक है। उसके बाद some animal move fast enough to escape from their enemy. कहता है कि कुछ एनिमल्स इतना तेज दौड़ते हैं कि वो अपने आप को एनिमी मीन्स शत्रु से बचाने के लिए इतना काफ़ी दौड़ लेते हैं, मीन्स उनके लिए काफ़ी है कि वो अपने आप को शत्रु से बचा सकें।
ठीक है, फॉर एग्जाम्पल डियर है, ओस्ट्रिच है, ईम्यू है, स्नेक है, ये क्या करते हैं बच्चों, बहुत ही तेज दौड़ते हैं। ठीक है, animal like crab, tortoise and snail have shell and porcupine porcupine has spine on protect themselves from their enemy. कुछ एनिमल्स जैसे क्रैब है, टोर्टवाइज है, स्नेल है, इनके ऊपर क्या होती है, हार्ड कवरिंग होती है, बिल्कुल स्टोन जैसी हार्ड कवरिंग होती है बच्चों इन एनिमल्स के ऊपर, जिससे क्या करते हैं ये अपने आप को प्रोटेक्ट करते हैं। ऐसे ही ये पोर्क्यूपिन है, इसकी बॉडी के ऊपर क्या होते हैं, कांटे होते हैं, ठीक है, जिससे ये क्या करता है, अपने आप को प्रोटेक्ट करता है। ठीक है, उसके बाद some poisonous animal like snake, lizard, scorpio have poisonous venom to kill their enemy. कहता है कि जो पॉइजनस एनिमल्स होते हैं जैसे स्नेक है, लिजार्ड है, स्कॉर्पियो है, इसमें क्या होती है, पॉइजनस वेनम मीन्स जो कहती है जहरीली ग्रंथि होती है वो इनके अंदर होती है, जिससे क्या करते हैं ये अपने शत्रु को क्या कर देते हैं बच्चों, किल कर देते हैं। ठीक है, तो इस तरह क्या है, ये क्या है, प्रोटेक्टिव अडप्टेशन है। क्या है बच्चों, प्रोटेक्श अडप्टेशन फॉर प्रोटेक्शन की कुछ एनिमल्स किस प्रकार अपने आप को प्रोटेक्ट करते हैं और अडप्ट करते हैं। ठीक है, ये यहाँ तक ही है बच्चों चैप्टर, आपका चैप्टर क्या है, ख़त्म हो गया है यहाँ पर। ठीक है, इससे आगे नेक्स्ट चैप्टर हम पढ़ेंगे इस, लेकिन उससे पहले हम इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर, बुक वर्क उसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। लेकिन आज के लिए इतना ही है। एक बार मैं फिर से रिपीट कर देती हूँ कि हमने इस चैप्टर में क्या-क्या पढ़ा है। ठीक है, तो देखो बच्चों हमने इस चैप्टर में क्या पढ़ा है, आपने पढ़ा इस चैप्टर, पहले तो ये बताओ कि चैप्टर क्या है। हमारा चैप्टर है बच्चों अडप्टेशन इन एनिमल्स, कि जो एनिमल्स हैं वो अपने आप को कैसे अडप्ट करते हैं। तो उसमें हमने पढ़ा कि एनिमल्स के अंदर क्या होते हैं, कुछ स्पेसिफिक फीचर आते हैं जिससे क्या होते हैं कि वो अपने आप को अडप्ट कर लेते हैं। अडप्ट तो कैसे अडप्ट करते हैं, तो पहले हमने पढ़ा adaptation to the habitat. Habitat के बेस पर हमने पढ़ा कि टेरेस्ट्रियल एनिमल्स होते हैं, एक्वेटिक एनिमल्स होते हैं, एम्फीबियन एनिमल्स होते हैं, एरियल एनिमल्स होते हैं और अर्बोरियल एनिमल्स होते हैं। और वो डिफरेंट हैबिटेट में अपने आप को सर्वाइव करवाते हैं क्योंकि उनके अंदर कुछ स्पेसिफिक फीचर होते हैं। ठीक है, adaptation to food habit, adaptation to food habit में हमने पढ़ा कि एनिमल्स हैं वो उनका जो हैबिट है, फूड हैबिट है, वो भी डिफरेंट डिफरेंट है। हर्बीवोर्स है, कार्निवोर्स है, ओमनीवोर्स है। ठीक है, इसके साथ साथ कुछ एनिमल्स क्या हैं, स्क्वेंजर हैं, ठीक है, जो डेड एनिमल्स को खाते हैं ये, और कुछ एनिमल्स क्या है, पैरासाइट हैं, ये हमने पढ़ा। इसके बाद अडेप्टेशन फॉर प्रोटेक्शन वो आज हमने डिस्कस किया है। इस कंप्लीट चैप्टर में हमने बच्चों यही पढ़ा है। आप इस कंप्लीट चैप्टर को अच्छे से पढ़ेंगे, ओके। और पढ़ने के बाद क्या है कि जो भी आपको डिफ़िकल्ट वर्ड मीनिंग लगे, और जैसे मैंने साथ साथ दिए थे कि ये वर्ड मीनिंग आप लिखना, वो आप अपनी फेयर नोटबुक में लिखेंगे। इससे आगे जो क्वेश्चन आंसर हैं उनके बारे में बच्चों हम कल डिस्कस करेंगे। कल हम इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर करेंगे, ओके। धन्यवाद बच्चों।